हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे लाल मिर्च का भरुआ अचार अपने दादी के हाथों का। दोस्तों, मेरी दादी बनाती थी, बहुत टेस्टी लगता था, तो आज हम भी बनाने जा रहे हैं भरुआ लाल मिर्च का अचार। वीडियो हमारी लास्ट तक देखिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए फिर हम बनाते हैं भरुआ लाल मिर्च का अचार। अचार बनाने के लिए हमने मिर्च लिया है, इसे अच्छी तरह से धो लिया था और इसे हमने पाँच मिनट के लिए सुखा लिया था। या तो आप इसे कॉटन के कपड़े से भी पोंछ सकते हैं। दोस्तों, हमने इसे धूप में सुखा लिया था। अब हम चलिए कुछ मसाले को बना लेते हैं। मसाले में हमने लिया है जीरा, मेथी दाने, अजवाइन, काली मिर्च, सौंफ, धनिया। सारे मसाले को हम भून लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, मसाले हमारे भुन गए हैं। इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। ये देखिए दोस्तों, इसे अब हम ग्राइंड करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे मसाले ग्राइंड हो गए हैं। इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, और अब हम इस थोड़ा सा तेल को भी गरम कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, तेल हमारा गरम हो रहा है। जब तक हम अपने मिर्च को भी देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब मिर्च के हम ऊपर को निकाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब इसे हम अंदर का बीज भी निकाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, जो कि हमारे मसाले आसानी से भर जाएं। ये देखिए दोस्तों, हमने सारे मिर्च को निकाल लिया है। ये देखिए, अब इसमें हम मसाले को डालेंगे। इसके बीज को हम फेंकेंगे नहीं, बाद में इसे हम मसाले में मिला लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने सारे मिर्च का बीज निकाल दिया है। अब हम चलते हैं अपने मसाले की तरफ। तेल हमारा जब तक ठंडा हो रहा है, हमने लिया है काली राई। ये देखिए दोस्तों, अब हमने जो दरदरा मसाले को पीसा था उसमें हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, और हमने सरसों को भी ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें हमने डाल दिया है अमचूर पाउडर। आप इसमें नींबू का जूस भी डाल सकते हैं दोस्तों। अब इसमें हम डाल देते हैं सरसों का तेल, जो हमने तेल गरम कर कर रखा था उसे हमने डाल दिया है। ये देखिए दोस्तों, अब मसाले को हम मिला देते हैं। ये देखिए, हमने सारे मसाले को बना लिया है। अब इसे हम मिर्ची में डाल देते हैं। ये देखिए, इसका बीज भी हमने डाल दिया है। अब मसाले को हम भरेंगे मिर्ची में। ये देखिए दोस्तों, ये आसानी से भर जाता है। ये देखिए, अगर दोस्तों हमारे मिर्ची के अचार आपको अच्छे लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आप भी ट्राई करिएगा, हमें बताइएगा हमारे अचार आपको कैसे लगा। दोस्तों, इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है दोस्तों। ये देखिए, हमने सारे मिर्च को अपने भर लिया है। ये देखिए दोस्तों, इसे आप एक डिब्बे में भर कर रख सकते हैं। आप इसे स्टोर करके एक से डेढ़ साल तक इसे आसानी से आप खा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इस सारे अचार को डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। जो हमने तेल गरम करके रखा था उसे ही हम डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब इसे हम बंद करके धूप में रख देंगे। अगर दोस्तों हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ। बाय दोस्तों।